चलो बाई एक बार सब लोग कमेंट राटे मुझे बता दो किया आम लोग लाइव हो चुटे आपको बेर ये ओडियो वीडियो ट्लियर है जल्दी से बार बताईए फटाफट क्या बात है ठीक है तो नमस्टार सातियों मैं यूटेश दुपता है बाफ फिल्द स्वारेट करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल पाक्सला रेलिवेज जाम में कैसे भाई सब लोग हरा बच्चों जैसा कि आप लोग तो पता है कि हम लोग यहां बेसिट साइंस इं नमर 15 है और आज का हमारा जो टॉपेट होडा वह होडा ड्रॉइन इस्टूमेंट तो मैं आज आपको ड्रॉइन इस्टूमेंट के बहुत प्यारे प्यारे सवाल एदा मासूम मासूम से सवाल सौलटाने वालों बहुत ज्यादा मज़ा आए रहा पहले जल्दी से सब इस्टूमेंट धारकना अगर इंजिरियन ड्रॉइन से सबस्यादा कोशन टिसी सब्जेट से पुछे जाएंगे टिसी टॉपेट से पुछे जाते हैं वह हमारा ड्रॉइन इस्टूमेंट ही होता है चलो आगे बढ़ते हैं इस्टे अलावा मैं आपको बता दू इस्टा कंप्लीट फांडेशन बैच जोईन कर सकते हैं बचो एलपी टेखनीशन का फांडेशन बैच जिसमें आपको सीविटी बन और सीविटी टूटी पूरी तयारी टाई जाएगे और इसमें हर वो चीज हो डिए जो आपके सेलेक्शन के लिए जरूरी है सिंगल ऐसी चीज नहीं है जो आपके सकते हो जो इसमें ना हो अना प्रिवेस एर पेपार मॉटेस एवरी थिन चलो आजे आईए इस्टा लावा पार्ट ए जीडी सी एजजाम वाले बच्चे पार्ट ए और पार्ट वीटा प्रैक्टेस सेट जरूर ले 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 तोटी इस समय सबस्या जो आपके सपने को साकार कर सकता है 40 रंबा की पूरी तयारी कराए गही नहीं बलती पूरा सेलेक्शन में बदले रहा 40 रंबा ठीके बच्चों अब आज का पहला कोशन पढ़िए और जल्दी से मुझे उत्तर बताइए पहले कोशन का आंसर किस्टे साथ जाना जी क्या ब सीट का कार पूछाए जी बताइए एवन सीट का कार क्या है वेरी गूड वेरी गूड वेरी गूड एवन नाम भी पढ़े लेता हूं अब जल्दी से पहला कोशन का आंसर सब लोग देने बच्चों सर हम आपके पेड़ क्लास्टी नोट्स बना लिए क्या बुट लेना ज भी वाला उत्तर जाएड़ा आपको मैं पहले भी बता चुटा हूं जो सबसे बड़ा साइज होता है एड वो होता है वन मीटर स्ट्वाइर लेने जब मैं एवन की बात करता हूँ ना तो एवन जिस्टा आधा हो जाता है टोटी एवन की बात टी जा रही है ना अगर मैं यहां पर A2 टी बात करता लिए A2 ट्या होड़ा तो A2 बच्चो इस्टा भी आधा हो जाए डा 1 by 4 meter square अडर मैं A3 टी बात करता तो A3 इस्टा भी आधा हो जाता 1 by 8 meter square क्या बात है तो अश्र अबर कॉंसर से हो जाए डा B सवालता से उत्तर होड़ा चलो अडला वाला सवाल बहुत प्यारा सवाल देठे भाई ये वाले सवालता से उत्तर लोड़ दे पाते हैं question number 7 पढ़ो जल्दी से और बताईए टमेंट रटे इस्टा आंसर टेस्टे साथ जाना चीए ओटे थोड़ा बड़ सेसन तुँ सेर भी टर दो सब लोड ताटी जल्दी सब लोड 100 प्लस पहुँच जाए सवाल देठे अडला क्या है ड्राइन सीट के हरा एट साइस से ड्राइन सीट के एट साइस से अडले दूसरे छोटे साइस से छेतपल काहर बताइए एटम ध्यान से सुनो सर इन्होंने अडला दूसरा छोटा साइस मुला है माले जिए पहला ड्राइन साइस यह नौट है तो यह नौट के बादं बताओ सेके इंड नेस्ट फेंडस अनो देलर 5 पार A2 हो गा, आप मेरी बात समझ भा रहे है ना फिर सुनिय द्रोइन सीठ के इस साइज से अडले चोटे साइज अडलेे दूसरे चोटे साइज तो अडला चोटी साइज हो सब्सक्रांद पहला और अडला दूसरा autor चोटी साइज होगा आपको ही है A2 तो मेरे भाई आपको ये value पूछी जा रही है A0 divided by A2 पूछा जा रहा है ठीक है? तो बताई उत्तर किसके साथ जाएदा तो कहना अगर A0 टा area 1 है तो A2 टा area बच्चो 1 by 4 हो जाएदा देड़ लो जाए अरे होड़ा ना 1 by 4 A2 टा area और जैसी अरव मैंने ये ratio निटाला तो मेरे भाई बताई इसके साथ आंसर जाएदा 4 ratio 1 के साथ जाने वाला है आप सब लोग 2 ratio 1 या 1 ratio 2 दे रहा होगे आप फिर समझो इन्होंने question क्या बोला? इन्होंने बोला था अडला नहीं अडला दूसरा अडला तीसरा कहे दे अडला चौथा कहे दे तो तुम्हे समझना पढ़े रहा ना कि क्या उत्तर देना है ओपसर अबर D सवाल का सही उत्तर खुड़ा चलो, question number 3 फटा बड़ जल दी से पढ़े रहे हो बताई ने question number 3 का सही उत्तर हाँ, आज सा दीजे वेरी रोड, वेरी रोड, क्रुंदत, क्या बात है राजेस, टरंग सारे टे सारे बच्चे मिल्टे पहले एट बड़ सेसन तो दवाटे पहले से यारटो, ताटी हम लो 100 प्लस हो जाए पहले, सवाल देखी क्या है कि IS टेनुसार आप तो बताना है कि D3 टा साइज क्या है, बचों ये साइज याद टलेटा धान रटना एट बहुत जवर्जस तरीटा है, तरीटा क्या है कि आप वैलू याद टलो 1500, फिर वैलू याद टलो 1000, फिर वैलू याद टलो 700, फिर वैलू याद टलो 350 हाडा होता क्या है कि जह हम 22 तो मिला तर ड्रॉइन साइज बना लेते यानि उपर वाला 1500 और 1000 तो 1500 और 1000 तो तो 1500 और 1000 तो जो मल्टिप्लाई हो डा धारखना वो D0 बनाए डा फिर 1000 को 707 मिला दो यानि 1000 मल्टिप्लाई बताई ये टिष्टे साथ सर 707 वो बनाए डा D1 फिर 500 और 500 और 500 और 500 और 500 मिला दिया तो बताईए क्या बनाए डा D2 और बच्चों इस्टे बाल लाश्ट में 500 और 300 साथ मिला दो जैसी आपने 500 और 300 साथ मिलाया तो साइज बना दे डा D3 बोलिये सर्कों ट्लियर है अब आप तो मैं बता दू फिर से उपर वाला जो दो साइज है उसमें जो मोटाई रखी जाती है सर अभी मोटाई भी तो रखनी है ना उपर वाले दोनों साइज में 25 mm 25 mm की और नीचे जो मोटाई रखी जाती है वो 15 mm 15 mm की सर बैसेट साइंस इडिड़ वाइटी बुट उसमें थेवरी टेवल प्रीवसियर कोस्चन विवेट आप टीम को फोन कीजे मैं आपकी बात नहीं समझ पा रहा हूँ हना D3 इनों ने बोला है तो बच्छो D3 टा साइज 500.3500 देटो 500.3500 और इंटू बताई टितरा हो जाए पड़ो बताईए तो अजला सवाल आपके सामने श्ट्रीन पर बुणादर है प्रोटेक्टर बच्छो प्रोटेक्टर का हिंदी में मतलब क्या होता है चांदा तो चांदा बताईए कितने डिग्रीटा सुद्ध कोड बना सकता है यादखना चांदा ना इस तरीटे से सर चांदा इस तरीटे से अर्ध ब्रत्ता कार होता है बचो और चांदी के द्वारा धारकना zero से लेके 180 degree डगरी बनाया भी जा सकता है नापा भी जा सकता है लेकिन चांदा minimum कि तो ट् trainings चांदा जो minimum है सर वो बताई तितना माप सकता है 8 टीगरी ठीक है तो इन्होंने बोलाई ना सुधता सुधता टा मतला भी यह होता है सर सुधता टा मतला भी होता है minimum ठीक है तो answer न पताई किस्ते साथ जाए रहा option number C वाले उत्तरे साथ जाए रहा कि चांदेते द्वारा मिनिमम चितना सुद्धिता तर एंगेल माप सकते हैं सर वो माप आप आजा सकता है एट डिग्री टा और सर नमबार सी सवाल रसे उत्तर होड़ा ये लो बहुत प्यारा सवाल कोशन नमबर पाच वा फटा बड़ी दल दिष्टे पढ़ेंगे और बताएंगे कोशन नमबर पाच वे टाट है तो तर टिष्टे साथ जाना पढ़ेंगे बताएए क्या बात है डौरा वेरी डूट एट बेटे दो डिग्री इसमें नहीं बता है ना है बहिए एट बेटे 2 डिग्री में नहीं होता है चादे में हरा सवाव देटी क्या है फोर एजट, फ़ाइज, और नाइजच आपको पताना है कि ये पेंसिल कौन सी डेट की पेंसिल है बचो याद रत ना पेंसिल की डेट तीन होती है नाइज, एट एज, सेवन एज उष्टे बार 6H 5H 4H हरा, टोटल देटों 3 पेंच से लोड़े ही 6 प्रजाटी पेंच से लोड़े ही तो 9H से लेटर 4H तकी जो ड्येट होती है दोस्त मेरे वो hard grade में आती है कैसी grade में आती है? hard grade में आती है, जल्दी से मुझे बताईये बात सबको clear है जैसे ही मैंने यहां पर दो लाइने शीची, पहली लाइन, और यह दूसरी लाइन, ठीके, यह पहली लाइन, दूसरी लाइन, मैंने ही कहा कि यह जो दो लाइने हैं, सर यह दो लाइनों में से, एठ हमारा 5 है, एठ हमारा 4 है, इन दोनों में से, कोई एक 5 है, दूसरा हमारा 4 है आप मेंसे कोई मुझे बताएगा कि कौन इन दोनों में से किस लाइन को आप 5H ठहना चाहो रहें किसे 4H ठहना चाहो रहें जल्दी बताएगे हाँ बिल्कुल एदम से बता रहे हैं तो बच्चो धान रखना इन्होंने बोला थी भईया 8 है हादनेस बढ़नेस बढ़ने का मतलब होता है यह तो मेरे भाई भाई दहांड़को हिरा यह जादा रूसे यह जादा बलैक है तो इसे 4h बोला जाएगा और यह कम बलैक है तो बताये यह हमारा कौन सा होगा 5 है छोड़ा ठीक है तो इस तरह से आपको clear होना चाहिए आपको मैं बता दू फिर से देड़ो सबसे पहले 7B 6B 4B 3B और 3B के बाद बता ही हमारा क्या तरह हो जाए रहा है यह जो है सर यह हमारी टलाती है soft grid pencil hr7-2B तरह हमारी टलाई भी-soft. फिर B start कर दो HB, HB के बाद f आता है फिर H, 2H, 3H ठीक है तो यह हमारा 2s तरह हो यह कहलाता तो मारा medium Gray तो B से लेखे 2s तरव कहलाता है B से लेखे 2s नहीं B से लेखे 3s तरह हमारा यह वारा टला है डा medium grade और फिर इस्टे बाद देखो 4S से लेके 9S तत यह बताईए कॉंसा ग्रेट टला है डा hard grade रार खेड़ा चलो आरे बढ़ा जाए नेस्ट आई है अडला बताओ बच्चो प्रोश्र अबर छटवा बहुत प्यारा सवाल और थोड़ा ध्यान से पढ़िए नहीं तो गलती हो जारा सवाल आंसर दीजे बताओ अडला सवाल लिठा हुआ है कि ड्राइंग साइज में आपको बताना है कि A4 multiply 3 बताईए यह क्या है अड़ा तो इसलिए तो इसलिए तुम्हें A4 पहले साइज याद होना चीए बताईए A4 सब कुछ साइज याद है बच्चो A4 साइज होता है 210 गुड़े 297 हाला कि मैंने तभी याद रिखिया तो लेटे तुम लोट पढ़ाते याद हो लिया मैंने तभी याद रिखिया मैंने हमेसा A0 याद किया बाटी सब निडाल लिया तो बच्चो ये 210 गुड़े 297 लेटे प्रस्ण में A4 के साइज multiply 3 भी तिया था तो जैसी multiply 3 तिया होड़ा तो इसलिए मतलब ये वाला उत्तर तो सही नहीं होड़ा अब 210 तो 3 के साथ multiply टीजिए ये तो 3 के साथ 49 दूनी 41 तिया 63 630 है नहीं है अरे है 630 है ये लो बईया यही वाला उत्तर से होड़ा और सरमबर भी चेक टोलो जल्दी से जल्दी बताइए सवाल का सही आंसर समझ में आरे है ना भाई इस्टा multiply इस्टे साथ का आदो तित्रा हो जाए रहा सर ये multiply में हो जाए था तुम्हारा 297 छोटी बुजा तो पहले लिठा और 630 बाद में लिद्दिया तो आप लोट अधा सी वाला उत्तार दे रहे थे तो माफट पर ढिये रदो दो सी वाला आंसर डला थे इस सवाल पर जो सही उत्तार जायरा वो ऑफचरमबर बता ही थिस्टे साथ जायरा ठींध ऺ वाले आंसर ते साथ जा ряд तो जल्दी बादी में डलात बिल्कुल नहीं नेश्ट आईए, अजला सवाल बताईए, बताईए, बच्चों बोला जा रहा है कि free hand drawing बनाने के लिए, आप इन में से कौन सा size यूज़ करते हो, आज़ा दीजे, free hand बनाने के लिए आप मुझे बताओ जल्दी से, इन में से कौन सा size यूज़ किया जाता है, क्या बात, आपके पास जो फोटोटापी वाला पेपर होता है न, सर वो फोटोटापी वाला पेपर भी धारखना किस size होता है, A4 size होता है, और A4 size मैंने अभी ही बताया, सर 210-297, 210-297 धारखना है, ये size हमारा A4 होता है, free drawing बनाने के लिए हम लोट A4 टेस्तमाल करते हैं, option number D टेस्तम ओहो, ये वाला सवाल ने राटे दे गाईए, question number 8, पढ़िए वाई जल्दी से, yes, सतेंद्र, रमेश, वेरी डोट, राजेश, सुबोध, सुनाए, चार्ली, स्यू संटर, उज्वल, सतेंद्र, संदीप, क्या बात है, बच्चों, अडला सवाल है, इन में से कौन सा समूज सेट इस्ट्वायर में नहीं आता, हना, मतलब इनोंने बोला है, इन में से कौन सा समूज सेट इस्ट्वायर में नहीं आता, बच्चों, जो सेट इस्ट्वायर होता है, वो 30, 60 और 90, एक तो ये होता है, बच्चों, जल्दी से मुझे बताईए, दूसरा क्या आता है, सर, तूसरा आता है 45, 45, यह दो सेट इष्ट्वाइर आते हैं. और ट्रैइबार, सेट इष्ट्वाइर जो त्र्भूज ऺंटा होता है, उस त्र्भूज भी पूझ लेता है. 45, 45, नब्वे, यह कौन सा त्रोज बनेडा? सर, यह बनेडा, सम्दी बाहू तरभोज इसे बोला जाएगा सम्दी बाहू सम्दी बाहू सम्टोड तरभोज कई बार ट्रेंगल का नाम पूछ लेगा और उपर वाला जो होड़ा बच्चा वो टेवल ओ टेवल कैसा तरभोज होड़ा सर उपर वाला जो होड़ा वो टेवल आव टेवल सम्टोड तरबो जोड़ा सम्टोड तरबो जोड़ा तो बच्चो इन में से कौन नहीं है इन्होंने बोला था कौन सेट इस्ट्राइटर समों नहीं है तो आंसर इस्टे जाएगा option number A वाला उत्तर के साथ खोटी 60 degree सर 76 degree तो होता ही नहीं न चलो आजे ये next अडला सवाल बताएगे hello नामा नमबर पढ़िए जल्दी साओ बताए टोशन number 9-10 उत्तर क्या होड़ा क्या बात है तोड़ा इपार session रूर शेयर भी टरतो समलोड एट साथ पहले जल्दी समलोड 100 प्लस हो जाए फड़ा पड़ एक बार सेयर कर दीजे और जुनों अभी तो session रूर लाइट नीटी है बार लाइट जरूर कर देना सवाल बोला जा रहा है कि mini drafter में दोनों भुजाए कि स्कोर पर होती है बचो आप कभी mini drafter तो देखिए कितने एंगल पर होती है तो टैदना ये दोनों भुजाए हो बन रही होती है 90 डिग्री टे एंगल पर हाणा तो officer अंबर बताए किस्टे वह साथ जाए दा officer अंबर B वलाउत तो हो डा 90 डिग्री मैं आपको कुछ process टे नाम बोल ला हूँ आप मुझे बताना हम लोड़ mini-drafter से टर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं ठीके पहला code बनाना दूसरा समांतर रेठा ठीचना तीसरा लंवद रेठा ठीचना तीसरा कोय है लंवद रेठा ठीचना अडला चाप ठीचना अगला क्या है पेच्छा? अगला है चाप खीचना, जैसे हम बुरत टाट चाप खीच देते हैं न, ठीक है? तो यहाँ पर देखो मैंने लिठा कोर, फिर समानतर रेखा खीचना, लंबवत रेखा खीचना, चाप खीचना, ठीक है? और एक और बहुत दे रहूं आपका लंब बताओ इन में से कौन सा कार है जो नहीं कर सकता हरा तो बच्चों कोड़ खीश सकता है समानता रेठा खीश सकता है लंबाई भी माप सकता है लेगे मिनी ड्राफ्टर ही मतलब से हम चाप नहीं खीश सकते हैं बताओ کیya चाप ठीशा सकता है बताइए आप ड्राइन इस्ट्रूमेंट टर्ते है तो क्या मिनी ड्राफ्टर से चाप ठीशा है अब मुझे बताओ नहीं हीच हूँ और रहता सवाल और आप देखते हैं कितने लोगों ने बहुत कैदे से सवाल पढ़ा है, बहुत कैदे से आपको ड्रॉइन साइस के बारे में पता है, और मुझे देखना है इन में से ये वाला कोशन कितने लोट साइटर पाते हैं, इनाम दूरा है, इनाम, चलो बताइए उतर, सवाल नगीक्या आ है ड्रॉइंकई लंबाय और चोड़ाय e tasks इतना होता है very good इन में से बताईये कौण से इस प्रदा गलत है आप न ये बात मुझे बता ओ, आप लोगों को पता है ना, सुरुवात वाला जो A0 होता है, वो area 1 mere square होता है, पता है ना however A1 कोता है, सर A1 8-1 मीटे 2 square होता है, तो बचो पहला वाला statement तो हां रा, सही हो जिए दूसरे वाले के लिए आपको साइज याद होना चाहिए मेरे भाई साइज मैंने आपको कई बार बताया है A0 का साइज होता है 841 गुड़े 1189 फिर जब हम A1 निकालते हैं तो 1189 टा आधा 594 पहले लिखते हैं और 841 बादवे फिर A2 निकालेंगे तो 841 टा आधा 420 पहले लिखेंगे 594 बादवे लिखेंगे फिर A3 निकालेंगे तो बच्चो 594 टा आधा 297 पहले लिखेंगे 420 बादवे लिखेंगे A1 A2 A3 तरही तो है देटो तो मेरे भाई A1 का मान 594 डुड़े 848 सही है A2 डमान देखी क्या है 297 डुड़े 420 और आपने टहा है 848 डुड़े 420 माफ कड़िये रहे दोस्त सरे गलत हो गया यह गलत हो गया और इन्होंने गलत वाला ही पूछा है मेरे दोस्त तो और अफसर अमबर कौन सा जायरा दी वाला बोलो भाई जल्दी से बुझे बताईए आप तो यह बात समझ में आई की नहीं है आप तो यह जो मैंने ड्राइन सीट का साइज निटालना सिठाया अगर मैं A4 निटालता तो 420 का आधा यानि बड़ी वाली भुजा का आधा पहले लिद देता चोटी वाली भुद्रबाद बे भरवान की कासा में आज दे बाद अडर यह तुम्हें भूल जाए तो चलो आज़े आई है अडला सवाल बताई जल्दी से ने सवाल बताई जल्दी से इस सवाल का सेहत्तर क्या होना चीए आंसर दीजे बच्चो उटाई बार हम लोड दो सेट इस्ट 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 मदस से कोई भी एंगल बना सकते हैं लेगे प्रसंपता कैसा आता है कि दो सेट इस्ट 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 मदस से कौन वाला एंगल बना सकते हो तो ये जो 2 सेटट श्ट्रयार है इसकी मतब़ दिरह सब बना सकते हैं 15 डिख्री के मन्टिपिल का कोई भी अंडिल आपका होड़े एक्सोपांच बनाते हैं यह यह मां बना दूँ गाव तो जित्रे भी 15 में आते हैं वो सब बना सकते इन्होंने बोला है कि दो सेट स्ट्वायर की मतलब से एक कोड़ दिखाए डिया है इस कोड़ पीट अमान बताना है कि ये कोड़ पीट इतना हो रहा हूं जबिक इसमें ये बुझा छोटी है देखोव ये बुझा छोटी तो prob ये एंगल 45 येंगल पैतालिस अना जब्की ये वाला जए वाला सेट स्ट्वायर सर रिष्ट्री ये बुझा छोटी है तो ये टोड तीरी हो जाएगा और मेरे भाई ये साच डिद्वी अमे इस सैट स् भी पड़े रहा उस्टी बुजाओ से तो पैताली सो तीस पच्छत्तर अज़े ये पच्छत्तर है मेरे भाई तो ये कंफर्म 805 डिड़ी होड़ा तो आंसर बताई टिश्टे साथ जाएदा और सर अमबर ए 805 डिड़ी टिश्टे साथ जाएदा हाँ हाँ क्या बात है प्लिए रहा आदे बड़ा जाए नेस सवाल आपके सामने स्ट्रीन पर पढ़े भाई जल दीस और बताई डे अडला सवाल तो से उत्तर टिश्टे साथ जाएदा पढ़ा जल दीस बताई उत्तर आंसर दीजे बच्छों बोला जारा है प्रोटेक्टर चांदा इन्होंने बॉला है जो प्रोटेक्टर होता है वो बताईए अंगल तो किस में मापता है रिलिवosis से सब किसमें मापता है मास्टर याद रूखना है मास्टर सल्क्रिल ऐसे व्रत्ता टार मार उसमें होता है और मास्टर सल्क्रिल से दा रखना जीरो से लेके कोई भी एंडिल माप सकते हों मास्टर सल्क्रिल से ठीटे चलो नैस्टा यह अटला आहा तेरवा रब्बर सवाल पढ़िए जल दीए और बदाए टोशन रब्बर तेरवे टांसर टिस्टे साथ जैड़ा क्या बात है वेरी डोट सुवास राजेस प्रिंस क्या बात है अब यह वाले सवाल थोड़ा ध्यान से दें टीट भाया सब लोग जाए बच्चों बोला जा रहा है ति ड्रॉयं सीट ए नॉट से जा रहा है बढ़ते ट्रम में हैं तो बोला जा रहा है ति अब बताओ क्या disposi को इस दली से A naught से A4 कैसा करम होता है तो तेना जब हम लोग A naught से A4 जाते हैं बचो ये हमारा बढ़ता करम नहीं होता Actually में ये area का ढ़टता करम होता है अब प्रस्ण बोला जारा बढ़ता करम तो sir इसना मतलब आप ढ़द बोल रहे हो सही नहीं है option number B मिला जुला रहता है मिला जुला था मतलब ये बीच मे बढ़े फिर ढ़ mega जब A 0 से A 4 जाते हैं पर तो वह हमारा तरहे है घटता है 청ड़ मेर अब ये सवाल तो सब्सक्राना सही होना जैए और रोएं बोड जो होता है जिस्टों आप D0, D2, D3 तहते हो आपको उस्टा आटार पूछा जा रहा है कि बताईए उस्टा सही आटार क्या है बताईए बच्चों आप लोगों तो सब पुछ यहाद होना चीए जैसे कि D0 मैंने पहले भीटा आता D0 मतलब 1500 गुड़े एठ हजार अब इन्टू पच्चेस तो जी सबसे बड़ा साइज D0 होता है तो 1500 गुड़े एठ हजार गुड़े पच्चीस यह नहीं दूसरे एटे साथ जाए रहा D1 8000 गुड़े 700 गुड़े पच्चीस यह चोथे जाए रहा D2 700 गुड़े 500 गुड़े 15 यह देखो D3 500 गुड़े 300 गुड़े 15 248 3 यह रहा भया अफसर अंबर C यह हमारे ड्राइन बोल्ड के साइस से सवाल था देखलो चाहे अफसर अबर C सवाल था से यह अनसर हो जा चल नेश्ट आई है ला यह लो कई बार ऐसे सवाल बनेगे कई बार ऐसे कोशन भी बनेगे आपको कह देखा ति मैंने आप लोगों को एक ड्रॉइन साइस दे रठा है जैसे देखो चित्र में एक ड्रॉइन साइस दे रठा है अब बोल देखा बताओ यह ड्रॉइन साइस किस्टा है ठीटे चलो आपनों बता पाओगे 594 टुड़े 849 क्या है दो मुझे नहीं याद हुआ आस तर नहीं याद हुआ मैंने अपने स्टूडेंटों भी नहीं याद टलो मुझे बस एट याद है कि पहला वाला जो होता है वो 849 टुड़े 1189 होता है तो बताएए दूसरा वाला क्या हो जाएदा तो 1189 टा आधा 594 और मेरे भाई 849 देठों उसी तरह से रहे डा राएड़ा तो ये टॉन सा हो जाएदा सरीए A1 साइच का हो जाएदा option no c ये c टले सब तो समझ में आरे नहीं आरे मुझे पता है कि आप लोड बहुत ज्यादा इसको याद करने में कंफूज रहते थे याद करना बहुत आसान होता है बिल्कुल भी कटिन नहीं होता है चलो कोशन नमबर सोल में जल्दी से सब लोड आंसर देने और बताइए इस सवाल ना सही उतर टिष्टे साथ जाएदा थोड़ा एबर सेशन रों सेयर कड़ो आज 1500 प्लस टार्ट कला भी क्रॉस हो रहा चीए फड़ा बड़ा एबर सेशन रों लाइट वीटर देना छोटी कंपास के द्वारा कितने व्रत्त चाप ठीचा जा सकता है बच्चों दो तरह की कंपास यह व्यास है व्यास यह व्यास है रेडियस में पूछा जाएदा तो और कम कर देगा लेगा आटर यही बड़ा कंपास होता कि बताएए बड़े कंपास में आप कहां से कहां तक ठीच सकते हो तो तो बड़े कंपास में आप 50 से लेके 150 mm तक का व्रत ठीच सकते हैं व्यास म तो आंसर पता ही किसने साथ जाए रहा और सर अबर सी इस सवालता सही अंसर जाने वाला है 25 mm से 50 mm और सर अंबर सी डेटा याद कर लेना नेश्टा यादला बताईए बताओ बहुत प्यारा सवाल टाइटल ब्लॉट का कोश्चन है देखते तरे लोग टाइटल ब्लॉट का सह अंचे भी टाइटल ब्लॉट होता अंचे से पी मेरे पास यह ड्रॉइन सीट है हाथ तो आसि इस्थे राइट साइड में नीछे का जाए जाए है उन पासो इस साइज मीटघाLPल पूसता है हरा तो दा रखना इस title blot तो जो size होता है बच्चो वो 185 into 65 mm होता है हम लोग पता title blot में क्या लिखते हैं एट तो हम लोग day लिखते हैं या date लिख लिजे हम लोग date लिखते हैं कि भई या कौन सी date है हरा उपर से हम नाम भी लिखेंडे किसने बनाया है हाना हम लोग projection भी लिखेंडे यह कौन सा projection है फर्स्ट एंडल प्रोजेक्शन है थी थर्ड एंडल प्रोजेक्शन है बास समझो हम लोग लिखेंडे seat number भी लिखेंडे कि drawing seat का कौन सा number एट है दो है तीन है बनानी हो दिना मैं drawing लिखेंडे कहीं भी यहां पर seat का अकार नहीं लिखा जाता जारकना हम लोग seat का अकार टाइटल ब्लॉक में नहीं लिखते दिनांत लिखना होगा धाना है ठीके चलो आजेंगे अडला सवाल बताईए यह लिजेंग्शन थोड़ा ध्यान से दूसरे एक चोटी बुझा या दोनों की बड़ी भुझा या दोनोंस छोटी बुझा उनका रेशियो पूछ लेता है है जैसे भी सवाल क्या बोला जा रहा है कि A4 की छोटी भुजा देखो A4 की छोटी भुजा यादि A4 का मिनिमाम सा छोटी भुजा और बच्चो A2 Sir A2 टीवी कौन सी भुजा ली है Sir A2 टीवी छोटी भुजा ली है इन दोरों का रेशियो पूछ रहा है नि बताए क्या रुपात होना जी ठीके गलती रही करना तुम लोगो वेरे भाई तुम लोग यहां पाट साला से पढ़ाई कर रहे हो कैसा बताए निकलेडा Sir A9 का बताए यह मान क्या होड़ा 841 गुडे 1189 पहल लिख लिए कोड़ो यार एक नट A1 क्या होजाए दा Sir A1 होजाए दा 594 गुडे 849 क्या देना A2 क्या होजाए दा Sir A2 तुम लोगा होजाए दा 841 गुडे 94 पहर A3 क्या होजाए दा Sir A3 होजाएदा 297 गुडे 420 और मेरे भाई जब A4 पूछ जाए दा तो 420 टादा 210 गुड़े 292 ठीक है चलिए उत्तर मिल रिया क्या बोला जा रहा था सवाल में था थी A4 टा मिनिमम तो A4 टा मिनिमम दोसो दस यह देखो एटूटा मिनिमम चारचो बीस देखो आम मेरी बाद सब जेड़ा तो A2 टा मिनिमम चारचो बीस और जैसे आप यार चारचो बीस तड़े रे तो मेरे भाइद देख लिजए इस्टा जो आंसर जायरा वो वन बाई टूटे साथ जाने वाला है सवाल का सही उत्तर ओफशन र क्लियर ओडिया गल्ती दुरह हुई टीसी से हरा कैसे लगाए जाया देख लीजे चलो अड़ला सवाल बताई जल्दी से कोशन अबर 19 क्या कहते हो कोशन 19 के बारे में हरा अंकिता कह रही हूं सर आती हूं अंकिता जो भी लाना दो लेते आना है एट मेरे लिए एट अपने ल भी देना यह व्रत ठीज देना हाँ तो बच्चों एब बताओ क्या सरा लेखा ठीजता है नहीं आयत रभूजनी बनाता बहिया कंपास जो है व्रत ठीजता है और अड़र व्रत ऑप्सन में नहीं हो तो चाप लगा देना ऑप्सन अंबर सी दो तरह एके कंपास होते मैंने बता दिया एक छोटा कंपास एक बड़ा कंपास यह सवाल बहुत प्यारा है और यह मैंने नीमी पैटर्ण वाली जो किताब होती है वहां से उठाया हुए सवाल है और बताए इस सवाल का सही अंसर क्या होड़ा धन्यवाद धन्वाद सैलेश सिंगी बहुत बहुत टी स्ट्वायर का वर्टिंड एज कैसे चेड करते हैं वो सही है कि डिलत है बच्चों आप पता है कि टी स्ट्वायर एज बहुत इंपोर्टन डिवाइस होती है जो हम लोग ड्राइंड में यूज करते हैं और कुछ इस तरीटेस होती है मुझे अगर ये चेड करना है कि टी स्ट्वायर की वर्टिंड एज सही है जी डिलत है अर्थार इसकी वर्टिंड एज प्योर 90 डिवी टे एंगल पर है कि नहीं तो हम लोग अपने इस टी स्ट्वायर को इस ड्राइन सीट में लडाएंगे और एक भुजा थीचेंगे जो भ समांतर दिखाई दे रही है जा आज और उपनी बुजा में लाइन खीक टेल यहां तो प्रोर्ण लैएंगे यहीं सहीनि दो सेंसल्डाक है ड्रोइन बोटे टे निचले टिनारे के पास सीधी रेठा ठीश्टर इसमें और इसमें क्या आंता है बच्चों उपर वाला आप आंसर सही टरना बाई ड्रोइन पहला लाइन्स और बुलो दा अधर एट दूसरे टे नीचे समानता रेठा ठीश्टर ये इस सवाल का सही अंसर है हड़ा ये सवाल का सही अंसर है पहले लाइन्स पीचिनी होड़ी डला तबिया अउफ्चर नमबर ए बोला दोस्ट बाट अब तो प्लियर है न sécur है तो सवाल का सही अंसर होड़ा option number a सवाल ना से या answer होड़ा ठीक है clear है हम लोग निचली टेनारे पे खीशते हैं उपरी टेनारे पे नहीं और ज़रा भरे चलो आगे यह अडला सवाल आप जल्दी से बताएंगे RS का पूरा नाम क्या है यह चेक कर लिया जाता है अपनी तरफ से अडला सवाल देखो इन्हों नों बोला है ति RS का बताएंगे जल्दी से पूरा नाम क्या है ड्वाइन पढ़ते समय आप RS जरूर देखते हो ड़े और बच्चो धार रखना RS का पूरा नाम होता है बताएंगे जल्दी से पहले आप लोग answer दीजे RS का पूरा नाम जल्दी से बताएंगे क्या होगा आज़ा दीजे बच्चो यह हमारा तब यूश्रे जाता है जब हमें अपने किसी ड्रॉइंड आटार को ड्रॉइंड सीट में बनाना होता है हाणा और याद अपने यह जो हमारा आरेफ है इसका पूरा नाम होता है representative fraction क्या होता है representative fraction यह हमारा आरेफ का पूरा नाम होता है हाणा यह आरेफ दो तरह का हो सकता है या तो वो reduction इस्टेल का हो सकता है या enlarging इस्टेल का हो सकता है तो officer number हमारा कौन सा जाएगा B वला उत्तर हो जाएगा रखी जाती है अना जो आप लोग ड्रॉइंग बनाने जा रहे हो तो ड्रॉइंग की माप को उपर रखे और बचो जो एक्च्वल माप है वो हमारा कहां रखे सर एक्च्वल माप को नीचे रखे यह एरस निटालने का फॉर्मला होता है ऑफसर नमबर बी सवालता से उतर हो अनला ये लो बड़ा प्यारा सवाल है फटा बड़ जल्दी से पढ़े ले और बताई रही इस सवालता से उतर टिष्ट्र ते साथ जारा पढ़े वह जल्दी से क्या बाद है तोड़ा इपर सेशन रो और सियर टोड़ो भाई फड़ा बढ़ बाइसवा नंबर सवाल है पूरे चालिश टोश्चन है अभी बच्चो अडला सवाल देखिए बच्चो नेश सवाल है पेंसिल पी लीड टा ग्रेट सबसे अधित सॉफ्ट किसमे है आप मुझ जो 9H है ना ये सबसे ज़्यादा हार्ड पेंसिल है तो हार्डेस्ट पेंसिल को भी पूछे तो टैदेना 9H हारा 7B ये बताइए कैसी पेंसिल होती है ये सॉफ्टेस्ट पेंसिल होती है सबसे ज़्यादा सॉफ्टेस्ट ठीक है बच्चो इस्टे साथ साथ ये सबसे ज़ होती है blackish pencil है बदला इससे जो कुछ भी लिठोगे एदम काला काला होगा और बच्छो 9ह वाली जो pencil है वो बहुत हल्की लिठती है light-ayst बहुत हल्की pencil लिठी जाएगी तो color इदम इसका कैसा होगा हलका होगा इन्होंने बोला है कि बताईए कौन सबसी अधीद सॉफ्ट है तो अपसर नमर बताईए किस्टे साथ जाए रहा डी वाले उत्तर इसाथ अब आप लोगों को बताना है comment में 7B और 9H इन में से किसमे ड्रेफाइट की मात्रा जादा होती है किसमे ड्रेफाइट की मात्रा कम होती है तो जब भी ड्रेफाइट की मात्रा पूछा जाए तो कहना ड्रेफाइट जिसमें जादा होता है उस pencil द्वारा लिखेगे अच्छा रिडन में काले-काले होते हैं, ब्लैक होते हैं. तो 7B में जो ड्यफाइड होगा उसकी मात्रा maximum होगी, इसते अच्छा हलके होते हैं, तो 9H में ड्यफाइड की मात्रा काईसी होगी, सर मिनिमूम होगी, एक और चीज़ सुनिया, बच्चो एक और मात्रा होती है क्रायो लाइन की धारक न ये भी मात्रा कई बार पूछ लेता है बच्चो इसती मात्रा मिलाने से पेंसिल हार्ड होती टैसी होती हार्ड ये तो सोफ्ट है तो क्रायो लाइन की मात्रा 7B में टैसी होनी चाहिए मिनिमम होनी चाहिए कोटी ये मिलाने से hardness पैदा होती है graphite मिलाने से softness और blackness आती है हाणा तो जल्दी बताईए 9 edge छूटी ये pencil सबस्यादा hard है और इसलिए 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 मात्रा जो है यहाँ पर हमारी कैसी हो ली सबसे जादा तो इस सारा कुछ आप लोगों को याद होना चाहिए फिलाल आंसर 7B होड़ा अडला सबस्वाल बताईए जल्दी सबस्तर आप लोग थोड़ा एक कमेंट पॉट्स में एचीज कमेंट करोड़े जो pencil होती है ना pencil pencil का cross section area मुझे बताईए जल्दी से जो pencil होती है pencil का cross section area बताईए जल्दी से क्या होता है फटाबाट कमेंट आटे बताईए pencil का cross section area क्या होता है अडला सबस्वाल बताईए आंसर दीए pencil की lead lead बताई pencil की टिश्टी बनी होती है pencil की lead का मतलब होता है जो अंदर का black black वाला हिस्सा है मुट होता है जो आपसे पूछा बच्छो कि मैंने इस अटीजहा आपसे पूछाए है यह लेगे हैं क्या बाते उज्वल पढ़िये जल दीचे और बताईए अडले से वालता आंसर किस्टे साथ जाना चीए वेरी गोड मलाद्या निन्ड में से ड्रॉइन पेपर का बताईए सही साइज ट्या है अगरे बया ड्रॉइन पेपर के साइज आपने पड़े या पड़े नी पड़े अब आप बताओ क्या एट सोपैतालीर स कहीं से जोना है जैसे A4 वाला क्या होता है hint长 A4 वाला होता है 210 तॉड़े 297 यह होता है हरा और क्या हमने C वाला साइज सुना A1 क्या होता है 849 तॉड़े 1189 यानि 594 तॉड़े 1189 अरे भाई यह सही है यह गलाद है B वाला साइज होता ही नहीं है चैके टरलो तो क्वाला साइज आपको मिल सकता है लेकिन और में से हर खोली साइज नहीं मिले रहा और अजा यह पुछे तिये क्यों साइज है तो कहना यह साइज है सर A1 का कि नश्टाइए अडला कि मताओ 25 रंबर सवाल पढ़िए गल्दीज और बताए प्रोशन रंबर 25 रंबर यह तो बता दो रहे हैं आप सब लोट एक बार कमेंट मोट्स में खंसर करते जरू मुझे बताए कि आपको क्लास समझ में आ रही इतनी आ रही जो मैं आपको चीजे स समझा रहा हूँ जो मैं आप वो बता रहा हूँ आप वह पले पढ़ रहा है निहीं पढ़ता ऐसे सवाल दुबारा कभी आपके मिलें डे सामने आमना सामना होगा तो फोड़ दो लेना हैं बताये सवाल देखे अडला क्या है इक मास्टर सर्क्ल में बताईए तितने डिग पूरा एंगल माप सकते हैं ऑफसर अंबर D नेस्टा यह लो अब थोड़ा ब्लेड की लंबाई के बारे में भी पड़े लेड़े हाँ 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 बच्चो इन्हों ने बोला है कि IS 1986 अनुसार T3 बच्चो आपनों पता है कि जो भी हमारा T2 ह होता है तो टीश्ट्वार मार्केट में कितने साइज का आता है एक T0 आता है टीवन आता है टीटू आता है एक T3 आता है चलो भई जल्दी से बताएए इनके ब्लेड के साइज कितने होंगे तो सबसे बड़ा होता है धानठ ये रा सर टीनोट इसमें ब्लेट का साइज उतना ही होता है जिसमें ड्राइन बोर्ड का मैक्समम साइज फंदरा सो फिर एठ हजार यादे मैंने कायर पैदा फिर सास सो और बच्चो उस्ठे बाद बताईए कि तरह हो जाए रहा सर उस्ठे बाद हो जाए रहा 350 mm सौरी 350 टाइटो सास सोरे भार नमबर आए रहा 500 mm रहा डेख लो सर इन्होंने T3 बिलेट पूछी है तो T3 बिलेट परता ही कि तरह साथ जाए रहा सर पांसो mm के साथ जाने वाला है और सर नमबर डी टेस साथ है हाँ बिल्कुल राजेश एद्दम तुमने सही कॉंसेप्ट दिया वही मैं आप तो समझाना भी चाह रहा हूँ सारे बच्चो तो एद्दम समझाना चाह रहा हूँ ये वाला सवाल बताईए बच्चो इन्होंने बोला है चित्र में दो टी स्ट्वायर्टी मदद से हमने एट एंडल बनानी की कोशिश थी और आपने पूछा जा रहा है बताईए ये एंडल तित्रा बढ़ेडा और ये वाला एंडल पूछा जा रहा है दोनों बूजाएं लड़भड बराबर दिखाई दे रही है और इसमें देखो सर इसमें ये बूजा छोटी है ये बूजा बड़ी है तो छोटी बूजा के सामनेटा टोड़ छोटा बड़ी बूजा के सामनेटा टोड़ बड़ा क्या टेखते हो तो टन्फरम साथ हो चालीस एक्सोपाँच तो ये वाला इंडल बता ही ततरा हो जाएदा 75 डिग्री टा हो जाएदा और साथ नमबार बी सवाल का सही आंसर हो जाएदा 75 डिग्री नेश्टा याट्रा ये लो बहुत प्यारा सवाल आज साथ देजिए फड़ा पड़ जल्दी से बता ही टर्मेंट वाट्समेंट क्या आंसर होना चीए देश्टो एट बार एट टाम करो सब लोट जल्दी से सब लोट एट साथ सेयर कर दो ताकि हम लोट तुरंत एक जटके में 200 प्लस हो जाए इतनी इमानदारी के साथ इतनी मेनद के साथ क्लास लाई जाती है थाटी आपका रिस्पॉंस तरड़ा मिले हरा और जुरोर अब जा लाइट नीटी है लाइट भी कर दीजे कुटी वो भी हमारा काम से नाम 850 प्लस होना चीए ड्राइन बोल्ड के बताओ जो चिन्नित भाड एट से इस चिन्नित भाड एट को क्या नाम से जाना जाता है अभी मैंने आपको ड्राइन बोल्ड का साइज बता दिया बच्चो ड्राइन बोल्ड में ना हम लोग यहाँ पर एक छोटी सी प्लेट लगाते है यह प्लेट इसलिए लगाई जाती है ताथी इसमें ना T-squire फिट किया जा सके क्या फिट किया जा सके T-squire अब T-squire जड़ह ही ले लिया है वो मिनी ड्राप्टर ने तो बच्चो इस जड़ह का नाम क्या है सर इस जड़ह को बोला जाता है इबोनी सथा बात है बढ़ बच्चो बोला जारा है ऊन्टराइन तो बच्चो बना ना 15 डिग्री के अंतराल में कोड़ बनाने क्लिए हम किस्टा इस्तमाल करते हैं तो कहना 15 डिग्री के अंतराल में हम लोड सेट इस्ट्वायर के इस्तमाल करते हैं किस्टा सेट इस्ट्वायर दो तरह के सेट इस्ट्वायर होते हैं उनको अलड़ लड़ पोजीशन में रटकर 15 डिटा वो जूश टड़ लेते हैं और जितरे भी 15 के मल्टिपिल में होते हैं सारे के सारे कोड हम लोग सेटिस्ट्राइटी मदद से बना सकते हैं नेश्टाइए 30 ये लोग बताइए हाँ आज सदीजे अजला सेवाल देखो क्या बोला जारा है कि free hand drawing किस pencil से बनाई जाती है अरे free hand का मत्लब सुझते हो कि TC तरह का कोई पैमाना नहीं कुछ नहीं उठाया सामने TC टो रख लिया माली जया आपने सामने घोडा को रख लिया घोडे चित्रा ऐसे बना दिया that is called free hand drawing हना और free hand drawing ज्यादा तर चितकाल नोट बनाते ही तो बोला जारा है कि free hand drawing के लिए आप बताओ इन में से कौन सी pencil रहा इस्तिवाल टरोड़े 4H, 3B, H और HB ठीक है तो बच्चों धा रखना जितने भी free hand drawing होती है वो सब हमारी HB pencil से बनाई जाती है HB pencil से अभी मैं जाए types of line पढ़ाऊंगा ना तो types of line में मैं बहुत सारी चीज़े बताऊंगा कि किस तरेटी line ने कौन सी pencil से बनाई जाती है चलो next आई it up this आज़ा देड़े और बताई जल्दी से सवाल ना से उत्तर टिष्टे साथ जाना जीए बढ़िया बच्चो इस बार बोला जा रहा है बताईए इन में से कौन सी pencil सबसे आदा softest है आपको वो pencil कर नाम बताना है जो इन में से सबसे आदा soft है अभी तर हमने hard वाली pencil पढ़ी अब सबसे आदा soft वाली pencil बताने है इन में से कौन सबसे आदा soft वाली pencil है ठीके तो देखो मैंने अभी बताए ना 9H जो होती है वो सबसे आदा hard pencil होती है hardest pencil लेगे सबसे आदा softest pencil जी बार ट्रेड़े तो हमें बताईए किष्टे साथ जाना होड़ा 7B वाले उत्तर टे साथ जाना होड़ा 7B वाले टे साथ next thing आदा हम बताओ आदा सबसे रमबा 32 पढ़िए बाई जल दीसे और बताएं तोशे रमबा 32 के उत्तर क्या होड़ा हाँ very good ये आल आंसर दीजे T-square टा नाम किस्ते अनुसार रठा जाता है जैसे पिए ये रहा हमारे पास T-square ये रहा T-square ऐसे बच्चो दा रखना ही जो T-square है अगर मैं पूछू कि T-square नाम में इसे क्या बोला जाता है सर इसे बोला जाता है स्टॉट ये क्या होता है सर ये होता है तोबारा बलेड तो बच्चो जो मैं बताता हूँ ना कि T-square T-naut है T-1 है T-2 है T-3 है पंद्रह सो एठ हजार साथ सो पान सो ये सब हमारा बलेड की लंबाई होती है तो मार्केट वे जो T-square मिलते हैं वो हमारा बलेड की लंबाई के अनुसवार मिलते हैं तो लेंथ आप बलेड ये सवाल का सही अंसर जाएदा और सर अंबर ये वाला होता है लेंथ आप बलेड नेश्ट आइए चलो तेते नंबर पढ़िए जल दीजिए बताए उत्तर हाँ बलेड की लंबाई और बलेड की लंबाई और स्टॉट के बीश्ट आ एंगल 90 डिगरी होता है ये बात भी आप लोगो याद रहनी पड़े भी आर्जा देजे भाई अडला सवाल बताईए सेट इस्टोयर का समूँ इन में से क्या है आर्जा देजे हां बिल्कुल 90 डिगरी होता है अडला सवाल आपके सामें बहुत प्यारा सवाल What are the angle of set-ISHोयर बचों set-ISHोयर में मैंने रहा है पहला set-ISHोयर होता है 13 degree 50 degree वाल और दूसरा set-ISHोयर होता है 45 और 45 वाला और कोई भी उत्तर देख लिजे repeat रही है और कोई भी आंसर देख लीजे, इसी तरह से रिपीट रही है, तो answer पताईट इसने साथ जायेगा, तो आज हमनों दोने Drawing Instrument के 40 questions वह ल करने, तो कल हमारा Drawing का हमारा अजला chapter होगा, और कल में जो अदला चेप्टल लेके आऊंगा बच्चो ड्रॉइन का वो टाइपस ओफ लाइन से आऊंगा टाइपस ओफ लाइन लाइन के साथ सब मैं पॉइंट भी ले आऊंगे लाइन लाइन और पॉइंट दोनों होंगे तो आप सब लोड लाइन और पॉइंट को अच्छे से पढ़ते आएंगे टल मेरे पुराने वीडियो देखिए टा उसमें मैंने टाइपस ओफ लाइन पॉइंट पढ़ा रखे तो लाइन और पॉइंट को पढ़ते आना है बताइए प्रोटेक्टर टा समाने अकार्ट कैसा होता है बच्छो प्रोटेक्टर चांदा सिर्फ ऐसे ही होता है ऐसे है तो इसने उत्तर जायरा सेमी सल्कुलर और सेमी सल्कुलर होने की वजए से ही वो 0 से 180 डिग्री तर टाइंडल मापता है बच्छो अडला सवाल देखी बोला जा रहा है बारा मुझाओ वाली नीमित बहु बुच्टा हर आंत्रिक कोड बताइए ये भी चेप्टर होता है जिस्टों बोलते ही जिमिट्टल फिडर धारकना n-2 into pi और divide by n ये तो वहरा टेस सबते हो फॉर्मला इस्टवाल किया जाता है किसे भी बहु बुच्टा आंत्रिक कोड इनकालने के लिए n-2 into pi divided by n बस n-2 जल्दी से इसको काट ट्वीड देते है तो 12 कोड़ा 880 से टेंसल दिया जाए तो 15 बार जायरा मेरे दोस्त और 15 डुड़े 10 बताईत इतना होता है 150 डिली होता है इस सवाल रसे उत्तर और बी होड़ा 150 डिली नेश्ट आया चला अगला सवाल कोश्चन नमबर 36 ध्यान से पढ़ेंगे statement based कोश्चन है अना हमेशा दार रखना जो statement based कोश्चन होते है वो थोड़ा बढ़िया कोश्चन होते है वो थोड़ा सो समझना होता है भी सवाल रसे अंसर क्या होना चाहिए देखते भाई टित्रे लोट इस सवाल रसे उत्तर दे पाते पढ़ें pencil की lead की hardness बच्चो pencil की lead की hardness आप मुझे बताईए किस पर निबढ़ करती है hardness अभी लास्ट में सब लोग रुकेंगे अगले अगले पांच-छे दिन का यनि अगले दस दिन का क्या प्लान है मेरा मैं अभी बताऊंगा लास्ट में सब लोग रुकेंगे ठीक है तो बच्चो pencil की lead की hardness होती है क्योटी इन्होंने hardness बोला है तो hardness जो depend करती है वो बताई इस पर depend करती है वो टैलो लाइन की मात्रा पर depend करती है लेगे अगर softness दी बात करते हैं तो बताईए softness इस पर निबढ़ करती है तो धार रखना वो तारीक तो ट्या करना है 11 तारीक तो ट्या करना है 12 तारीक तो ट्या करना है वो मैं अभी सारा आपके सामने distress रहूंगा बताईए BIS टा पताईए पूरा नाम क्या है कोटी कुछ दिन बचे कुछ ऐसा टाम कर लिया जाए जिससे ती आपकी ट्लास भी बढ़िया हो और वो आपके examet question भी मिले आंसर जल्दी से बताईए बटाई ही जल्दी से BIS टा पूरा नाम क्या है बचो BIS की स्थापना 23 दिसंबर 1986 में हुई थी अना सर BIS जो है उस्था पूरा नाम होता है Bureau of Indian Standard Bureau of Indian Standard ओफसर नमबर बताई तोस्ट नमबर 38 टे साथ जाए रहा क्या बात है बहुत जादा मजा आज है बाइए टोस्ट नमबर 38 तो ध्याम से पढ़िया और बताईए ruler और प्रताल की सायता से अरे कई बार हम लोग जब angle बनाते हैं तो angle बनाते समय में compass और प्रताल के इस्तिमाल से यहनि पठरी और compass ते इस्तिमाल से angle बना देते हैं बच्चो या तक न, प्रताल और stale की मदब से हम लोग 30-degree वाले angle बनाते हैं मतलब 30 degree angle बना सकते हैं, सर 45 dgle आया 35 dgle बनाये जासंता है 30 और 45 धरक घरक न아서 35 टी बीर बताई इतना एंडल आता है तो कहने 35 टी बीच में देखो 35-37 आता है वो भी बनाये जासंता है मेरे बाई अप मेरे बास समझो 35-37 और 30 सरभ 35-37 और 30 यानि जित्रे भी बीच वाले एंगल होते हैं तो बीच वाले एंगल हमेशा बना सकते हैं तो 60, 60 बना सकते हो, 60, 22 बना सकते हो, 60, 37 बना सकते हो, लेकिन तीताले डिगरी नहीं बना जा सकता, आप चाहे छेट रहो, ठीक है, हाँ, देखो एंट, लोड़र मुझे बता दिया, 33, 75, विल रॉल, 33 दसमलो 75 ठाभी एंडिल बना जा सकता है, नेस्ट आइए, 49 नमबर, दो कर दो सब्दो चलो और मैं अटी ती से चंच चलो तो अगर रापश दुल ए घरा चानदे की पजлять से भी ठीचा है, है उससे भी आप 90 डिग्री टेंगिल ठीज सत्ते हो इसलिए सवाल तर सही अंसर पताई इसने साथ जाए रहा ऑफ्षय नमबर डी वाला उत्तर हो रहा ठीट चलो नेश्ट है चालेस बचो चालेस नमबर सवाल बोला जा रहा है कि 20 mm चोड़ाई की अना बॉर्डर लेंद के सवाल है देखो पहले मैं बता दू बॉर्डर लेंद क्या होती है जो ए नौट और ए वन होता है इनके साइज बड़ा होते है तो बच्चो ए नौट और ए वन के लिए जो बॉर्डर चोड़ाई होती है वो 20 mm रठी जाती है कितने mm? 20 mm लेगा अडर मैं बात करता हूँ A2 मैं बात करता हूँ A3 मैं बात करता हूँ A4 और वच्चों मैं बात करता हूँ A5 की उनके लिए border चोड़ाई कितरी रठी जाती है 10 mm रठी जाती है तो सवाल का बताई ये answer किस्टे साथ जाए रहा सर 20 mm ली बोला जा रहा है अब आप लोड में से वो लोड रूटे रहे जो regular मुझे follow करते है regular मेरी class में आते हूँ उनके लिए बढ़िया सा surprise है YouTube पर और जो लोड अभी जाना चाहते है वो लोड चले जाए अब पास-दस मिनट आपसे बात चीप कर डूँड़ा मैं अभी बताऊंगा आपको अडले 5-6 दिन में मैं आपके लिए क्या special टरने वाला हूँ जो आपका 15 दिसंबर में selection टरा दे तो इसलिए वो लोड जरूर रूटे रहे ठीक है चलो बईया तो यहाँ से आज के 40 कोशन खताम हो जाते हैं मैं आपको आड़े बता देता हूँ कि आड़े हम लोग क्या टरने वाल है अडले बचे हुए दिनों में क्या टाइम टेबल रहे ना उसनों समझ लेजे पहले आज तारीट कौन से ओड़ी पांच बच्चों हमारे पास 6 दिसंबर है हमारे पास 7 दिसंबर है हमारे पास 8 दिसंबर है हमारे पास 9 दिसंबर है हमारे पास 10 दिसंबर है हमारे पास 11 दिसंबर है हमारे पास 12 दिसंबर है इसी तरह से बताईए हमारे पास 13 है हमारे पास 14 है सिर्फ 14 तरक का प्लान है मेरे पास उस्टे बाद हम लोग क्या टढ़ेंगे बच्चो 15 तारीक को जो पेपर होड़ा वो पेपर सामवाली क्लास में सौल टढ़ेंगे ठीके? चलो अब बात आपको बलता दू 6 तारीक को क्या है सर आज हो दिया मंडलवार यानी 6 तो वेडनस डे होड़ा, साथ को हमारा थस्डे होड़ा, आठ को हमारा फ्राइडे होड़ा, नौ को हमारा सेटर्डे होड़ा, और बच्चो 10 को हमारा संडे होड़ा ठीके? सुनी आप ध्यान से जो मलता रहो ध्यान सुनो, अना तो कल Wednesday है, कल हम लोग बचा हुआ पार्ड पढ़ेंगे, यानि Line and Point के बारे में पढ़ेंगे, इसके कोशन अभी नहीं हुए ना, Line and Point के वो पढ़ेंगे, इसके बाद हम लोग साथ तारिटों जो पढ़ेंगे, वो Projection पढ़ेंगे, Projection के अभी कोशन नहीं हुए है, ड्रॉइन में यही दो चेप्टर बचे है, Projection और Line इनको पढ़ेंगे, आना, बच्चों, आठ तारिटों में क्या काओंगा, कि आठ तारिटों में यूटूब पर एक पूरा सेट सौल काओंगा, आटो मोबाइल का, आटो मोबाइल में कौन-कौन सी Trade ID, वो ID, Heat Engine, आना, Diesel Mechanic, Motor Mechanic Vehicle, और हमारा Tector Mechanic Vehicle, 75 कोश्चन का यह सेट सौल राओंगा, 75 कोश्चन का होड़ा यह सेट, इसने बाद, जो मारा Saturday आएगा, Saturday में मैं Mechanical तर एक सेट सौल राओंगा, Mechanical तर सेट में Fitter, Turner और Machinist, Fitter, Turner और Machinist, इस्टा जो 75 कोश्चन का सेट होड़ा, बचो वो मैं सौल वीडियो आएगा, आप सब लोग वो वीडियो देख लीजेगा, बहुत इंपोर्टेंट होड़ा वो वीडियो, फिर इस्टे बाद, 11 तरिट से 12 तरिट को मैं GAS PEPER सौल राओंगा, यह एस्पेक्टेट पेपर, बच्चो बेसिट साइन्स, इंजिरियन ट्रॉइंग का, सर, बेसिट साइन्स, इंजिरियन ट्रॉइंग के, मैं सोच रहा हूँ, लाश्ट में मैं आपको 40-40 कोशन का, एक और एस्पेक्टेट सेट सौल राओंगा, यहाँ पर एस्पेक्टेट पेपर 1 होड़ा, एस्पेक्टेट पेपर 2 होड़ा, एस्पेक्टेट पेपर 3 फिर जब 15 तारीक आईडी तो जीडी सीटा एक्जाम हो चुटा हो डा और जीडी सीटा एक्जाम टा जो पेपर सलूशन है मैं 15 तो पेपर सलूशन राऊँगा 15 तो पेपर सलूशन राऊँगा ठीक है सर मैं बड़ा कन्फ्यूज और एससी रेलवेटे लिए है बच्चा मैं तो सीधा कहूंगा कि अगर आपके मन में है कि मैं आपकी एज है तो फॉर्म सारे भरिये किसी तरह एका कोई कन्फ्यूजन मत रठी है तोटी फॉर्म सारे डालने चाहिए कोई तयारी अलट अलट नहीं है एससी और रेलवेटे तयारी यह मत सोचो कि बहुत ज़्यादा डिफरेंट है ठीट है ओके बाई तो आप सब लोट स्ट्रीन शॉर्ट लेलो अगले जितरे भी बचे हुए दिन है उस दिन में ये ट्लास से लेटे आउंगा और इनकी टाइमीन सामते साथ बज़े हो डी सर आपको टोई भी ट्लास लेलो देखने मज़ा आता है आचा ठीटे और मैं ये इसलिए लेटे आ रहा हूँ ताठी एट बार बच्चों तो 75 कोशन का आटो मोवैल का सेट मिले बच्चे ये समझ पाया थि 75 कोशन में उनके 27 28 नंबर आ रहे है इसी तरह से ये और कोशिस मेरी ये भी रहेगी ति मैं इन में से 8 सेट इलेक्ट्रीशन ट्रेट क अब बीच पे लड़वा दूंगा पूरे 75 कोशन टाओ चलो फिर अरा बच्चों के फिर बता दू जिन भी बच्चों को बेसिट साइंस की बुट लेनी है तोटी बुट आ चुटी है और ये बुट इसलिए आप ले लीजे तोटी यही वो सब्जेट है जो आपता सेलेक् के बैठे हो किस्ता बतला आपका सेलेक्शन लगबट कम्प्लीट हो चुटा है तोटी चालिस टोशन पुछा जाएगा इससे ठीक है इस बुट टो ऑडर करने के लिए आप इस नंबर पे डिरेक्ट फोन टीजे मैडम बाद करनेगी लिंक्ट देगी आप पेमेंट टाटे वट ईर्ण कर सकते हैं बाटि अज़र आप अभीस एल पी टेफ्निशन की त्यारी चाहिए रहे हैं और ओप्पन वेकंसी ट्यारी करना चाहे रहा है तो open vacancy ती तेहरी करने लिए आपको ये बैच जोईन करना चाहिए foundation बच्छो foundation बैच की ठास बात क्या है इसमें आपको cbt1 के सारे सब्जेट्ट यानि math math के साथ आपको reasoning reasoning के साथ पूरा gk जिसमें history policy आपको पूरा science physics chemistry biology इसमें आपको ट्रेड मतलब जो भी आपके सब्जेट्ट पूछे जाते हैं वो सब्जेट्ट तो मिले नी मिले नी सिर्फ आपको बच्चों यहाँ पर cbt1 का मॉट टेस्ट हरा यह भी मिले रहा उस्टी संक्या होड़ी 40 cbt2 के पार्ट एक मॉट पार्ट एक मॉट की संक्या होड़ी 30 इस्टे लावा आपको ट्रेड का मॉट संट्रेड की मॉट की संक्या होड़ी 10 आप सोच से देखिए इतना सब्चों मात्र 864 होगे आप माई पार्सला एप्लीकेशन को डाउनलोड टरके अपने बै संक्याइटि तब तट है जब तट तक आपका सलेक्ट संट हो जाता है एच साल दो साल नहीं जब तट जब तक तक यापकाा रेल में सलेक्शन को जाता हो चला फिर, निमीज इंगलिस में काम चल ला है दोस्त, बहुत जल्दी मैं इंगलिस टी बुट लॉंच्टर नूडल इटिन अचानट से नहीं लॉंच्ट री जा सकती, हर एक चीज देखना होता है मेरे भाई, ठीक है, कोई और डाउट है तो जल्दी से पूछ लीजे, चला फिर, अब लोग मिलते हैं नेच्ट टूड़ियो में, वीडियो प्रेट बाल लाइट जरू उटर देना, अपने दोस्तों टे साथ सेर जरू उटर देना, थैंक्यू बेरी मॉच्ट